तो आज हम बात करने वाले हैं wallpaper को दीवार पे कैसे लगाया जाता है। इसका पूरा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा और दिखाऊंगा भी इसको। और अगर आप इसको देख लेते तो आप खुद भी इसको लगा पाएंगे बहुत आसानी से। तो सबसे पहले हम जब भी wallpaper की कटिंग करेंगे तो wallpaper जितनी भी हमारी छत की हाइट होगी उसका पहला पीस हम उसे तीन से चार इंच बड़ा काटेंगे और जहाँ पे भी इसको काटेंगे वहाँ पे बिल्कुल साफ़ होना चाहिए ताकि उसके कॉर्नर मैले ना हो। अगर वहाँ पे सफाई नहीं है तो आप वहाँ पे चादर बिछा सकते हैं, जैसे हमने यहाँ पे बिछाई हुई है। इसका ये बेनिफिट होता है कि आपका वो जो wallpaper के कॉर्नर है वो मैले नहीं होंगे और आपके ज्वाइंट बिल्कुल नहीं दिखेंगे। ज्वाइंट दिखने का सबसे बड़ा रीज़न होता है कि आपके जो कॉर्नर है वो मैले हो जाते हैं। तो इस चीज़ का आप विशेष ध्यान रखें कि आपकी जहाँ पे भी wallpaper की कटिंग करें वो बिल्कुल साफ जगह होनी चाहिए। अगर साफ़ नहीं है तो आप अखबार या कोई कपड़ा चादर वहाँ पर बिछा सकते हैं। तो ऐसे ही हम इसके सारे पीस कटिंग कर लेंगे। पीस कटिंग करने के बाद हम वहाँ पे लगाएंगे पेस्ट। देखिए पेस्ट जब भी आप लगाएं तो बहुत अच्छे से पेस्ट लगाएं, कहीं पे भी वो जहाँ भी wallpaper के कॉर्नर पे रहना नहीं चाहिए। और ये जो wallpaper का पेस्ट कैसे बनता है इसकी पूरी प्रोसेस मैं आपको इसके लिए वीडियो बनाने वाला हूँ। उसके लिए आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बहुत अच्छी वीडियो मैं आपको बनाऊँगा आसान तरीका। उसके बाद हम दोस्तों जब भी हम दीवार पर केमिकल लगाने से पहले एक चीज़ का ध्यान रखें कि जो दीवार है वो भी हमको अच्छे से साफ़ कर लेनी है, जो कि वहाँ पर धूल मिट्टी हो उसको हटा देना है। और जब भी हम पहला पीस को हम पेस्ट करेंगे तो इस, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें कि जो हमारा पहला पीस हो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में लगे, बिल्कुल सीधा, वो थोड़ा सा भी तिरछा ना हो, अदरवाइज आपको आगे दिक्कत आ सकती है। wallpaper लगने के बाद आप फ्लेक्सिबल फट्टी के साथ जितने भी इसमें एक्स्ट्रा ग्लू है उसको निकाल दें। और स्विच की कटिंग करने के लिए आप पहले क्रॉस में उसकी कटिंग करेंगे, उसके बाद फट्टी की हेल्प के साथ उसको आप आसानी से कटिंग कर सकते हैं। इसका आप इसके भी मैं अगर आप स्पेशलिस्ट देखना चाहते हैं इसकी कटिंग कैसे होती है, फिनिशिंग कैसे होती है wallpaper की, जैसे जहाँ पे दरवाजे झांकियाँ होती हैं उसमें कैसे लगाया जाता है, उसके लिए मैं स्पेशल एक वीडियो आपके लिए बहुत जल्दी लेके आने वाला हूँ। तो आप अगर वो वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर प्लेन दीवार पे मैंने इस वीडियो में पूरा दिखाया हुआ कि अगर आपकी प्लेन दीवार है तो उस पर कैसे लगाया जाता है। देखिए कैसे कटिंग किया मैंने, आप भी बहुत आसानी तरीके से इसको कटिंग कर सकते हैं और ये बहुत आसान है इसको कटिंग करना। इसके पेपर कटर की हेल्प से आप कर सकते हैं। अब जब दूसरा पीस लगाते हैं तो हम उसके लिए भी देखिए जैसे हमने पहले पीस लगाया था, लेकिन जहाँ हम ऊपर से उसकी जो डिज़ाइन मैच है उसको करेंगे। पहले जो जो भी हमारा डिज़ाइन है उसके साथ हम मैच करके उसके साथ इसकी हवा निकाल के बहुत आसानी से इसको लगा सकते हैं। कोई इसमें दिक्कत नहीं आती है, आप बहुत आराम से इसको खुद भी लगा सकते हैं। या अगर आप इसको इंस्टॉल करवाना चाहते हैं तो हमसे भी करवा सकते हैं या किसी से भी करवा सकते हैं, लेकिन इसको इंस्टॉल करते समय जो जो चीज़ें मैंने बताई है उनका विशेष ध्यान आपको रखना पड़ता है। ये देखिए हमने ये दूसरे पीस की भी कटिंग, यहाँ पे जो हमारा स्विच है उसकी कटिंग ऐसे हमें करनी है। देखिए हमारा जो पूरा स्विच बोर्ड की कटिंग है वो हो चुकी है। इसके लिए स्पेशल ध्यान रखें कि आपका जो कटर है वो आपके बटन पे ना लगे ताकि उस पर स्क्रैच ना आए। इसके लिए भी स्पेशल वीडियो आने वाली है। तो ऐसे ऐसे करते जैसे हमने पहले दो पीस लगाए हैं, तीसरे पीस को भी ऐसे लगाएंगे और ऐसे ही हम इसको लगाते जाएंगे।
डिज़ाइन की मैचिंग ज़रूर कर लें। और उसके साथ ही एक विशेष ध्यान रखें कि जब भी आपका जो ज्वाइंट है वो ना तो आपका ओवरलैप होना चाहिए ना ही उसके अंदर गैप होना चाहिए। अगर देखिए बहुत आसान है इसको लगाना। फट्टी को आप बहुत ज़्यादा दबाव ना दें फट्टी पर, ना ही बहुत हल्की, जितनी भी आपको ज़रूरत लगती है उसके हिसाब से आप फट्टी उस पर लगाएं ताकि उसके साथ एक्स्ट्रा ग्लू उसके अंदर से निकाल दें। तो आप ऐसे ही लगाते जाएंगे। देखिए यहाँ पे भी एक स्विच बोर्ड है, उसकी कटिंग मैंने बताई आपको कैसे करनी है। क्रॉस कटिंग करने के बाद उसको आप सारी ग्लू निकाल के फट्टी की हेल्प से तो उसकी आसानी से आप कटिंग कर पाएंगे, कोई इसमें दिक्कत नहीं आती है। तो आप खुद भी इसको लगा सकते हैं, या अगर आप इस काम को सीखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के थ्रू सीख सकते हैं, या हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम ऐसी वीडियो आपके लिए लेके आते रहेंगे। और इसका दोस्तों ग्लू सबसे मेन होता है, जब भी हम इसका पेस्ट बनाते हैं उसके डिपेंड करता है कि आपका कितनी लाइफ आपकी wallpaper की होने वाली है। तो जिस इसके ग्लू की मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई हुई है इस पेस्ट बनाने की, लेकिन मैं एक बार फिर उसको नए जो एडवांस वर्जन के साथ उसको आप नई वीडियो लेके आने वाला हूँ। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, उससे आपकी लाइफ पाँच से दस साल तक आपकी इंक्रीज हो जाएगी उस अगर आप उसी तरीके से पेस्ट बनाते हैं। और उसमें आपको पूरी डिटेल बताऊंगा कि उसकी कैसे उसको बनाना है, कितना केमिकल कितने wallpaper के लिए लगाना है, कितना उसमें के अंदर फेविकोल का यूज करना है। तो इसके लिए पूरी डिटेल मैं आपको लेके बहुत जल्दी आने वाला हूँ। अगर दोस्तों हम खर्चे की बात करें कि अगर आपकी एक दीवार आप करवाना चाहते हैं, हाईलाइट करवाना चाहते हैं, तो अगर मैं आपको सिंपल लोट के रोल में बात करूं तो जो हमारे एक wallpaper के जो कॉस्ट होती है सात सौ रुपये से हमारा अच्छा wallpaper स्टार्ट हो जाता है। तीन सौ रुपये लेबर चार्ज होते हैं, तो एक हज़ार रुपये आपका एक रोल आपको पड़ता है। और एक वॉल पे आपके लगभग तीन wallpaper लग जाते हैं,
तो तीन हज़ार रुपये से आपके एक द्वारा खर्चा आ जाता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं बहुत जल्द। जय हिंद, जय भारत।